Hello friends, welcome to Agricultural Student Academy. I am Praveen Kumar. तो प्रीवियस lecture में हम लोगों ने इंटरफेस तक बातें की थी, ठीक है। तो हम लोगों ने इंटरफेस पूरा पढ़ लिया था, उसमें आपके तीन सब फेज आते हैं, G one phase, S phase and G two phase. I hope आप लोगों ने मेरे प्रीवियस lecture को देख लिया होगा, क्योंकि देखो सेल डिवीजन एक ऐसा चैप्टर है जिसको आपको सीक्वेंस में पढ़ना पड़ेगा। अगर आप सीक्वेंस कहीं भी मिस करोगे आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। इसलिए आप मेरे सीक्वेंस को फॉलो कीजिए, मैं आपसे गारंटी ले रहा हूँ आपको 100% सेल डिवीजन पूरे अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। तो फिर हम लोग अपना इंटरफेस ख़त्म कर लिए थे और हम लोग माइटोटिक फेज में पहुंच चुके थे, ठीक है ना, जिसको हम लोग डिवीजन फेज भी बोलते हैं। तो चलिए हम लोग उनमें से सबसे पहला जो आपका आता है prophase, इसको समझते हैं। देखो prophase आप अच्छे तरीके से समझिए, क्योंकि prophase से ही लिंक है आपका मेटाफेज, एनाफेज और टेलोफेज। अगर आपको prophase समझ में नहीं आएगा तो आपको मेटाफेज भी समझ में नहीं आएगा, इसलिए इसको अच्छे तरीके से समझिए, ठीक है ना। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं prophase को। सबसे पहले देखिए mitosis consist of four phases. बिल्कुल माइटोसिस में चार आपके फेजेस होते हैं, prophase, metaphase, anaphase, telophase. इसको आप याद कैसे करोगे? कोई ऐसे इसको याद करता है पी फॉर पुराना मेट, कोई ऐसे लोग इसको ऐसे याद करते हैं। आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हो, पी एम पहले होता था ना प्री मेडिकल टेस्ट, तो टेस्ट के टी के पहले आप ए जोड़ दीजिए, ठीक है। कोई लोग इसको ऐसे याद करते हैं प्री मेडिकल असेसमेंट टेस्ट, ठीक है। तो ये अपना आपके पास तरीका होना चाहिए, आपको जो अच्छा लगे आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए मैं इसको इरेज कर दे रहा हूँ। अब देखो मजे की बात, आपका जो prophase होता है वो लॉन्गेस्ट फेज होता है। कई बार पूछा गया है माइटोसिस में सबसे बड़ा फेज कौन होता है? Prophase. सबसे शॉर्टेस्ट फेज कौन होता है भाई? एनाफेज। तो ये दो पॉइंट आपको याद रखना है। Prophase सबसे लॉन्गेस्ट फेज होता है, एनाफेज सबसे शॉर्टेस्ट फेज होता है माइटोसिस में, ठीक है। तो आपको यहाँ तक क्लियर हुआ, माइटोसिस में टोटल चार फेजेस आते हैं, prophase, metaphase, anaphase, telophase. Prophase is the longest phase and anaphase is the shortest phase. As it clear now? अब देखिए हम लोग prophase को अच्छे तरीके से समझते हैं और यहाँ पे देखो लॉन्गेस्ट फेज मैंने आपको बताया माइटोसिस में सबसे लॉन्गेस्ट फेज आपका prophase है।
It take 71 minute in onion root tip cell. बिल्कुल देखो ऑनियन का जो रूट होता है ना, वहाँ पे अगर माइटोसिस की स्टडी करनी है तो वो टोटल 71 मिनट का टाइम लेता है, ये पूछा गया कई बार। देखो ऑनियन का जो रूट होता है वो बेस्ट स्टडी करने के लिए माना जाता है माइटोसिस को, ठीक है। अगर आपको माइटोसिस का स्टडी अच्छे तरीके से करना है तो उसके लिए हम लोग ऑनियन का रूट यूज करते हैं, जो कि 71 मिनट में अपने आप को क्या करता है, डिवाइड कर सकता है, ठीक है। तो ये पूछा गया, आपको याद रखना है। देखो prophase differentiate into three sub stages. इसके बाद जो आपका prophase होता है उसको भी हम लोग तीन सब स्टेज में डिवाइड करते हैं। अब कंफ्यूज मत करना, हमने क्या बोला, माइटोसिस को हम लोग चार पार्ट में डिवाइड करते हैं, prophase, metaphase, anaphase, telophase, ठीक है। Then हम लोग prophase को फिर से तीन सब स्टेज में डिवाइड करते हैं, early prophase, middle prophase and late prophase, जिसमें आपका अर्ली prophase और लेट prophase मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। चलिए हम लोग डायग्राम के थ्रू समझते हैं क्या होता है अर्ली prophase में, क्या होता है मिडिल prophase में और क्या होता है लेट prophase में, ठीक है। चलिए सबसे पहले देखते हैं अर्ली prophase में। पहले तो एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। स्ट्रक्चर को आप लोग ध्यान से देखिए, ये आपका साइटोप्लाज्म है, बिल्कुल। साइटोप्लाज्म में क्या होगा, अलग कलर से बनाता हूँ ना, न्यूक्लियस होगा। चलो भाई ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर क्या होगा भाई, न्यूक्लियोलस होगा, ये न्यूक्लियोलस है, ठीक है। और क्या होगा, इसके ऊपर दो सेंट्रोसोम होगा। चलिए ये दो सेंट्रोसोम है जो अपने आप को डुप्लीकेट कर लिए थे एस फेज में, ठीक है ना, इंटरफेज का एस फेज में। तो हम लोग इसको ने, नेमिंग कर लेते हैं ना। ये क्या है आपका साइटोप्लाज्म, ठीक। ये क्या है भाई, ये है आपका न्यूक्लियोलस, ठीक है। ये क्या है, न्यूक्लियस, है ना। न्यूक्लियस होगा तो न्यूक्लियस के पास होता है डबल मेम्ब्रेन, तो यहाँ पे भी एक मेम्ब्रेन होगा, मैंने बताया था जिसको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं। तो चलो इसको शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ, ये क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, और ये क्या है आपका सेंट्रोसोम। स्ट्रक्चर को क्लियर रखिए तभी समझ में आएगा, ठीक है। मैंने क्या बताया, बड़ा सा जो आपको दिखाई पड़ रहा है वो एक साइटोप्लाज्म है जिसके अंदर न्यूक्लियस है, और न्यूक्लियस के पास डबल मेम्ब्रेन होता है क्योंकि इसके पास डीएनए होता है। That means इसके पास क्या होगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होगा। न्यूक्लियस के अंदर आपका न्यूक्लियोलस है, ऊपर में आपका सेंट्रोसोम है, ठीक है। यहाँ तक अर्ली फेज में होता है। और मजे की बात, यहाँ पे जो आपके क्रोमोसोम है वो कैसे दिखाई पड़ेंगे भाई, देखो पूछा गया है कि prophase में जो अर्ली स्टेज होता है वहाँ पे आपका जो क्रोमोसोम है वो किस तरह का दिखाई पड़ता है, किस तरह का दिख रहा है आपको, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर। तो आप याद रखना prophase के अर्ली स्टेज में क्रोमोसोम आपका थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिखता है। एज it clear? तो ये आपका अर्ली फेज हो गया। चलो अब बात करते हैं हम लोग मिडिल फेज में क्या होता है। मिडिल फेज में कोई भी चेंजेस नहीं होते हैं, थोड़ा बहुत चेंजेस होगा। ये आपका साइटोप्लाज्म, मैं बार बार नहीं लिखूंगा, मेरी बात पे फोकस कीजिए। साइटोप्लाज्म, ये आपका क्या हो गया, न्यूक्लियस। न्यूक्लियस डबल मेम्ब्रेन होता है, एक और मेम्ब्रेन बना दीजिए, इसको हम लोग न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं। फिर क्या होगा भाई, इसमें होगा न्यूक्लियोलस। चलो न्यूक्लियोलस को भी बना लिए। अब ऊपर की तरफ क्या है, सेंट्रोसोम। अब देखिए थोड़ा सा मिडिल फेज में परिवर्तन यहाँ पे आता है। सेंट्रोसोम जो होते हैं वो अपोजिट पोल की तरफ मूव करना स्टार्ट कर देते हैं मिडिल फेज में। देखिए एक यहाँ पे आ जाएगा और एक यहाँ पे आ जाएगा। जैसा कि आपने यहाँ पे देखा था सेंट्रोसोम कहाँ है, ऊपर की तरफ है ना, दोनों एक जगह पे है। बट मिडिल फेज में क्या हुआ, सेंट्रोसोम एक इधर मूव कर रहा है, एक इधर मूव कर रहा है, ठीक है, और दो अपोजिट पोल में आ जाएंगे लेट prophase में, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर है। अब देखो यहाँ पे जो आपका क्रोमोसोम है वो और कंडेंस हो जाएगा। देखो जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे क्रोमोसोम आपका और कंडेंस होता चला जाएगा, ठीक है, और कंडेंस हो गया, ठीक है। ये होता है मिडिल फेज में। चलिए अब देखते हैं हम लोग लेट prophase में क्या होता है। लेट prophase को अच्छे से समझिएगा, ठीक है। ये आपका रहा साइटोप्लाज्म, ठीक है। फिर से वही स्ट्रक्चर को हम लोग ड्रॉ करते हैं। ये है आपका न्यूक्लियस, बाहर क्या होगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है। फिर अंदर में क्या होगा, न्यूक्लियोलस, ठीक। अब मेरी बात ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे जो सबसे बड़ा चेंजेस देखने को मिलता है वो कहाँ मिलता है। देखो ऊपर में क्या था भाई, ऊपर में था आपका सेंट्रोसोम। अब सेंट्रोसोम लेट prophase में कंप्लीटली अपोजिट पोल की तरफ मूव ऑन कर चुका होता है। यहाँ पे देखो कंप्लीटली मूव कर गया, ठीक है ना, कंप्लीटली मूव ऑन कर लिया। एक्चुअली इसको हम ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं। देखो इसको, इसको यहाँ पे इरेज कर रहा हूँ ना, क्योंकि ये इधर मूव ऑन करना स्टार्ट किया था और एक इधर मूव ऑन स्टार्ट करना स्टार्ट किया था, तो एक यहाँ पे शो कर देते हैं, एक यहाँ पे शो कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो दो अपोजिट पोल पे मूव कर चुका है हमारा सेंट्रोसोम, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो आपका क्रोमोसोम है उसमें क्या परिवर्तन आता है। देखो क्रोमोसोम है यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंडेंस हो चुका होता है, बहुत ही ज़्यादा कंडेंस हो चुका होता है, ठीक है। देखो बहुत ज़्यादा कंडेंस हो चुका, और कंडेंस होके ये क्रोमेटिड लाइक स्ट्रक्चर बनाता है। मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा कुछ देर में, ठीक है। पहले यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या परिवर्तन आया, centrosome opposite side move on कर चुका है। अब देखिए न्यूक्लियस के अंदर कौन सा फ्लूइड भरा होता है, न्यूक्लियोप्लाज्म। तो इसके अंदर क्या भरा हुआ है, न्यूक्लियोप्लाज्म। और साइटोप्लाज्म तो ऑलरेडी फ्लूइड है, तो यहाँ पे बाहर क्या है, साइटोप्लाज्म, ठीक। तो अब देखो यहाँ पे क्या होता है, आपका जो न्यूक्लियोलस है वो पहली बार डिसअपियर हो जाएगा। चलो मैंने न्यूक्लियोलस को हटा दिया, न्यूक्लियोलस आपका डिसअपियर हो गया, ठीक है। अब बाहर में क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। तो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी डिसअपियर हो जाता है आपका लेट prophase में, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी डिसअपियर हो गया, ठीक। अब क्या होगा, अब देखो क्योंकि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आपका डिसअपियर हो चुका है तो ये जो न्यूक्लियोप्लाज्म है वो मिक्स हो जाएगा साइटोप्लाज्म में। अरे भाई इसमें जो आपका फ्लूइड था ना वो इससे मिक्स हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि अब ऊपर जो वाल था वो तो ब्रेक हो चुका है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आपका, तो फ्लूइड क्या होगा, मिक्स हो जाएगा। और जब फ्लूइड मिक्स हो जाएगा तो ऑलरेडी विस्कोसिटी बढ़ेगी, ठीक है, क्योंकि न्यूक्लियर प्लाज्म जो होता है ना वो काफ़ी डेंस फ्लूइड होता है। तो अब क्या होगा, विस्कोसिटी बढ़ेगा, और जब विस्कोसिटी बढ़ेगा तो रिफ्लेक्टिव इंडेक्स बढ़ेगा। रिफ्लेक्टिव इंडेक्स क्या होता है, फिजिक्स में पढ़े होंगे, जब कोई भी रे ऑफ लाइट आता है तो वो जो बेंड करता है that is called refraction, और जो बेंड करने की कैपेबिलिटी होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, nucleoplasm mix with cytoplasm and viscosity increases and refractive index also increases in late prophase. As it clear? चलो अब क्या होगा, देखो ये जो आपके, हम्म, इसको लेता हूँ ना, देखो पहले ये जो आपका क्रोमोसोम है वो किस तरह दिखेगा आपका लेट prophase में। देखो यहाँ पे क्रोमेटिड लाइक स्ट्रक्चर दिखता है कुछ इस तरीके से, देखिए है ना, क्रोमोसोम देखे हो ना, ऐसे होता है ऐसे। इसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई, इसको हम लोग बोलते हैं क्रोमेटिड, और ये होता है हमारा सेंट्रोमियर, जिससे जुड़ा होता है उसको क्या बोलते हैं, सेंट्रोमियर। तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे होता है एक प्रोटीन, यहाँ पे देखना, यहाँ पे होता है एक प्रोटीन जिसको हम लोग बोलते हैं काइनेटोकोर। क्या बोलते हैं भाई प्रोटीन को, काइनेटोकोर, ठीक। ये काइनेटोकोर क्या काम करता है हम लोग आगे देखते हैं। तो इस तरीके का स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे, लेट prophase में। यहाँ पे देखिए जिससे जुड़ा होता है बीच में जो जंक्शन पॉइंट है, इसको हम लोग बोलते हैं सेंट्रोमियर। क्या बोलते हैं इसको भाई, सेंट्रोमियर। और ये जो दो आपको दिखाई पड़ रहा है क्रोमेटिड, इसको बोलते हैं सिस्टर क्रोमेटिड।
ठीक है, तो अब आपसे पूछता है कि अर्ली prophase में क्रोमोसोम किस तरह का दिखाई पड़ता है, तो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिखाई पड़ता है। बट यही आगे चल के कंडेंस हो हो के क्या बन जाता है, in late prophase that is look like a chromatid like structure. ये कब दिखता है आपको, लेट prophase में, तो दिखाई पड़ रहा है आपको। अब, अब क्या होगा, चलो इसको हम लोग इरेज करते जाते हैं। देखो अब क्या होगा, ये जो आपका सेंट्रोसोम है, सेंट्रोसोम क्या करेगा, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बनाता है जिसको हम लोग बोलते हैं स्पिंडल फाइबर। तो अब देखो ये जो, ये क्या करेगा, स्पिंडल फाइबर बनाएगा, ये बनाएगा, ठीक है, ऐसे स्पिंडल फाइबर बनेंगे, ठीक। और ये जो स्पिंडल फाइबर होता है वो अटैच्ड होता है आपका काइनेटोकोर से, ठीक है। तो स्पिंडल फाइबर का भी फॉर्मेशन कहाँ होता है आपका, लेट prophase में, ऐसा आपने देखा होगा, ठीक है, ऐसे बनता है आपका, ठीक। क्लियर हुआ यहाँ तक? चलो, तो I hope आपको तीनों के बीच में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। फटाफट हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। देखो मैंने क्या बताया, prophase में तीन सब स्टेज होते हैं, early prophase, middle prophase, late prophase, ठीक है। अर्ली prophase में क्या होता है, कोई चेंजेस नहीं होती है, डीएनए अपने आप को, सॉरी क्रोमोसोम अपने आप को कंडेंस करता है और थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिखता है। कब, अर्ली prophase में। मिडिल prophase में कुछ नहीं होता है, सेंट्रोसोम अपोजिट पोल की तरफ मूव ऑन करना स्टार्ट करते हैं, आपका जो क्रोमोसोम है वो आर कंडेंस होने लगता है। जैसे जैसे आप आगे मूव ऑन करोगे क्रोमोसोम आपका कंडेंस होता चला जाएगा। आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है लेट prophase. लेट prophase में क्या होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आपका डिसअपियर हो जाता है, जिसके वजह से न्यूक्लियोप्लाज्म साइटोप्लाज्म आपस में मिक्स कर जाएंगे, विस्कोसिटी बढ़ेगा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी बढ़ जाएगा, ठीक है। दूसरी बात, आपका न्यूक्लियोलस भी डिसअपियर हो जाता है, यहाँ पे स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका क्रोमोसोम है वो क्रोमेटिड लाइक स्ट्रक्चर दिखता है, ठीक है। आया समझ में? चलिए, तो यहाँ तक I think आपको पता चल गया होगा क्या होता है prophase में। बस इतना बातें आपको याद रखना है, इससे बाहर क्वेश्चन यहाँ से नहीं पूछा जाता है, ठीक। चलो अब देखते हैं हम लोग अर्ली prophase में थ्योरी अपने आप, मैंने आपको फिगर बना के समझा दिया। अब देखते हैं इसको हम लोग पॉइंट वाइज क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट हमको याद रखना है। देखो सब वही बात होगा जो हमने आपको बताया अभी फिगर में। देखो इसमें क्या होता है, क्रोमेटिन थ्रेड अपने आप को कंडेंस करता है, बिल्कुल क्रोमोसोम अपने आप को कंडेंस करेगा, है ना। Nuclear membrane start disappear, nuclear membrane disappear होना स्टार्ट हो जाता है, न्यूक्लियोलस भी डिसअपियर होना स्टार्ट हो जाता है, सेंट्रोसोम मूव्स अपोजिट साइड, मैंने बताया था एक यहाँ जो था वो अपोजिट डायरेक्शन में मूव ऑन करना स्टार्ट हो गया था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेट प्रो, मिडिल prophase मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि मिडिल prophase में छोटा सा वर्क होता है, क्रोमोसोम अपने आप को और कंडेंस कर लेगा और जो सेंट्रोसोम होते हैं वो अपोजिट साइड मूव करने लगते हैं, तो इसमें कोई खास बात तो है नहीं। लेट prophase सबसे इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पूछा जाता है question. Nuclear membrane completely disappear, चलो पहला तो कंक्लूजन याद रखना, लेट prophase में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कंप्लीटली डिसअपियर हो जाता है। As a result nucleoplasm mix with cytoplasm, बिल्कुल सही बात है। जब न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ही हट गया, सोचो ना कि मान के चलो कि एक अलग रिवर का पानी आ रहा है, बीच में अलग रिवर का पानी आ रहा है, बट बीच में क्या है आपका कोई वॉल है जो दोनों पानी को क्या कर रहा है, मिक्स होने से रोक दे रहा है। बट आपने क्या किया, उस वॉल को ही ब्रेक कर दिया, तो दोनों पानी आपस में मिक्स हो जाएंगे कि नहीं होंगे? बिल्कुल होंगे। इसी तरीके से न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या किया हुआ था, साइटोप्लाज्म को न्यूक्लियोप्लाज्म से अलग किए हुए था, बट आपने क्या हुआ, हमारा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ही गैप हो गया, तो दोनों फ्लूइड आपस में मिक्स हो जाएंगे तो क्या होगा, विस्कोसिटी बढ़ेगा और रिफ्रैक्शन इंडेक्स, एक्चुअली ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होना चाहिए था, ठीक है, वो आपका इंक्रीज करने लगेगा, ठीक है। न्यूक्लियोलस कंप्लीटली डिसअपियर, बिल्कुल सही बात है, न्यूक्लियोलस भी आपका कंप्लीटली डिसअपियर हो जाता है। Centrosome moves opposite direction form spindle fibre, ठीक है, सेंट्रोसोम जो होते हैं वो अपोजिट डायरेक्शन में मूव ऑन कर जाएंगे और वहां से स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन होता है। अब ये स्पिंडल फाइबर किससे अटैच होते हैं, काइनेटोकोर से। मैंने बताया था, जैसे ये आपका दो क्या है, क्रोमेटिड है, ये दोनों क्या है, क्रोमेटिड एक्चुअली दो होते हैं, इसलिए इसको हम लोग सिस्टर क्रोमेटिड बोलते हैं। और अटैच्ड किससे होता है ये, सेंट्रोमियर से, ठीक है। और सेंट्रोमियर के पास ही यहाँ पे एक प्रोटीन होता है जिसको हम लोग काइनेटोकोर बोलते हैं, जिससे हमारा स्पिंडल फाइबर आके अटैच्ड होता है, ठीक है। चलिए अब देखो यहाँ पे मैंने बताया वही बात है, क्रोमोसोम अपने आप को इतना कंडेंस कर लिया होता है, इतना कंडेंस कर लिया होता है कि वो अपना स्ट्रक्चर चेंज कर लेता है और क्रोमेटिड लाइक स्ट्रक्चर आपको दिखाई पड़ेगा लेट prophase में, ठीक है। और ये अटैच होता है सेंट्रोमियर से, और सेंट्रोमियर के पास और अच्छे तरीके से बोले तो काइनेटोकोर से, ठीक है। आया समझ में यहाँ तक? चलिए, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। इतने बात आपको याद रखना है। नेक्स्ट lecture में मिलेंगे हम लोग कौन सा फेज लेके, मेटाफेज लेके, ठीक है, फिर एनाफेज, फिर टेलोफेज। तो आपको सीक्वेंस याद रखना है पी एम ए टी, ठीक है, prophase, metaphase, anaphase, telophase, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका pdf आपको मिल जाएगा, जाके download कर सकते हो, ठीक है। Thank you so much.